तो कैसे हो मेरे भाई, मैं हाजिर हूँ वीडियो के साथ। तो यहाँ पे आज के इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि जो कोटक का क्रेडिट कार्ड था उसका REWARD POINTS आपको कैसे अमेज़ॉन ई वाउचर में Redeem करना है। तो बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना कोटक ऐप पहले खोल लेता हूँ। यहाँ पे ओपन करने के बाद देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। तो नीचे एक ऑप्शन दिखेगा आपको क्रेडिट कार्ड का, आप यहाँ पे क्लिक कर दें। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको देखिए वेरियस ऑप्शन दिखेंगे क्रेडिट कार्ड के सेक्शन में। तो आप नीचे स्क्रॉल कीजिए। आप जैसे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पे कोटक रिवॉर्ड्स का एक ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे क्लिक कर दें। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका पूरा REWARD POINTS यहाँ पे दिखाएगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे। तो नीचे स्क्रॉल करके आप Redeem कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए थ्री लाइन का ऑप्शन दिखेगा आपको, यहाँ पे क्लिक करना है। जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे देखिए थ्री लाइन का ऑप्शन, आप यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको देखिए वाउचर का ऑप्शन मिल जाएगा, वाउचर्स का, आप यहाँ पे क्लिक कर दें। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए अमेज़न का है, के एफ सी का है और भी बहुत सारे वाउचर्स आपको देखने के लिए मिलेंगे यहाँ पे। सॉरी, मैं यहाँ पे Redeem करने चले गया। तो यहाँ पे देखिए अमेज़न वाउचर्स मिलेंगे और भी स्क्रॉल करेंगे तो पूरे वाउचर्स आपको देखने के लिए मिलेंगे यहाँ पे। अगर आपको फ्लिपकार्ट का चाहिए तो हमारे केस में हंड्रेड रुपीज़ का ही मिलेगा। तो हंड्रेड रुपीज़ का मैं फोर REWARD POINTS यहाँ पे, आ, Redeem करूँगा, क्योंकि फोर हंड्रेड पॉइंट्स मेरे पास थाउजेंड सेवन हंड्रेड कुछ पॉइंट्स था। तो मल्टीपल ऑफ फोर हंड्रेड अगर मैं करता हूँ, थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पॉइंट्स मैं यूज़ करूँगा तो फोर हंड्रेड का मुझे I N R यहाँ पे देख पाएंगे मिलेगा। तो मैं अब दिखाता हूँ आपको। तो आप यहाँ पे क्लिक कर दें। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए four hundred, reward point is equals to hundred rupees. तो ऐड टू कार्ड के ऊपर क्लिक कर दें। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद कार्ड में चले जाएगा। आप कार्ड के ऊपर क्लिक करें, कार्ड जो है आपका व्यू कार्ड के ऊपर क्लिक करें। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पे प्लस का साइन मिलेगा। तो जैसे कि मैं आपको बता रहा था मेरे पास thousand seven hundred reward points है, तो थाउजेंड सेवन हंड्रेड नहीं यूज़ कर पाऊँगा मैं, तो यहाँ पे थाउजेंड सिक्स हंड्रेड यूज़ करूँगा। तो मैं यहाँ पे फोर यूनिट्स ले लूँगा इसका। अभी देखिए वन यूनिट है, तो यहाँ पे देखिए फोर यूनिट्स ले लिया हूँ, thousand six hundred reward points मेरा यूज़ होगा और फोर हंड्रेड यहाँ पे जो मेरा, आ, ई वाउचर आएगा वो फोर हंड्रेड का आएगा। हंड्रेड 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 का चार वाउचर्स हमको मिले, मिलेंगे यहाँ पे Amazon Pay का। तो ये सब करने के बाद आप देखिए यहाँ पे पूरा समरी दिखा देगा। प्रोसीड टू पे के ऊपर क्लिक कर दें। आ, आप चाहते हैं कि आप किसी मतलब ईमेल आईडी या फ़ोन नंबर पे REWARD POINTS Redeem करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डाल दें। मेरे केस में ये सब डाल के मैं यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूँगा। क्लिक करने में यहाँ पे देखिए पूरा समरी दिखाएगा, कौन से कार्ड है, कौन से कार्ड का आप REWARD POINTS use कर रहे हैं, क्या कैश वैल्यू है उसकी। ये सब करने के बाद यहाँ पे भी देखिए आपको टिक करना है एक टर्म्स एंड कंडीशन, उसके बाद पे के ऊपर क्लिक कर दें। पे के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए, रिफ्रेश मत करें इसको, कुछ टाइम रुक जाएं। तो यहाँ पे देखिए मैं रिफ्रेश नहीं किया, उसके बाद देखिए हमारा जो ऑर्डर स्टेटस है यहाँ पे देखिए कंफर्म हो चुका है। तो बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। अगर आपको कोटक REWARD POINTS को ई वाउचर में या Amazon Pay गिफ्ट वाउचर या फ्लिपकार्ट पे गिफ्ट वाउचर या और भी बहुत सारे वाउचर हैं, आप ज़रूर जाके उसे देख सकते हैं। तो मैं इस वीडियो में दिखाया नहीं क्योंकि बहुत सारे वाउचर्स आपको वहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं।
तो ये सिंपल सा वीडियो है। अगर आपको कोई डाउट है कोटक कार्ड से रिलेटेड तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो अगर आपको मान लीजिए कैशबैक में या कोटक Account Open करना हो, क्रेडिट कार्ड का, क्रेडिट कार्ड के बारे में जानना हो, बहुत सारे मैं वीडियोस बनाता हूँ इसके ऊपर। और क्रेडिट का, सॉरी, जो क्रेड ऐप होता है, क्रेडिट कार्ड का बिल वगैरह भरने में बहुत आसानी है, तो आप ज़रूर जाके उसको इंस्टॉल कीजिए। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। और भी बहुत सारे वीडियोस बनाते रहता हूँ, तो अगर आपको कोई डाउट है तो ज़रूर मुझे डीएम कीजिए या कमेंट कर दीजिए, मैं उसके ऊपर ज़रूर ज़रूर रिप्लाई दूंगा। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो बने रहे चैनल पे। हम मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।